नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जब आप कॉलेज से बीएससी नर्सिंग चार साल का जो कोर्स होता है वो करके निकलते हुए ANM जीएनएम कोर्स करके बाहर निकलते हो, तब आप सोचते हो, आपके ये सवाल दिमाग में ज़रूर आता होगा कि भाई स्टार्टिंग सैलरी कितनी होगी। तो उसी के बारे में आज बात करने वाले हैं। मैं आपको साफ साफ बता देना चाहता हूँ, अगर आपने चार साल की डिग्री करी है और आपको घंटा कुछ नहीं आता, नर्सिंग का एन तक नहीं आता, तो आपको कोई घंटा सैलरी नहीं देगा। आपको वहाँ पर वर्कर के एज अ वर्कर आपको वहाँ पर रखेंगे हॉस्पिटल में, अगर उन्होंने रख भी लिया तो आपको घंटा सैलरी नहीं देगा। इसलिए कॉलेज के साथ साथ, चार साल के कॉलेज के साथ साथ आपको एक्सपीरियंस लेना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कभी ये सोचो कि हाँ कॉलेज वालों ने तो एक्सपीरियंस दिया ही नहीं, कॉलेज वालों ने तो कुछ सिखाया नहीं। भैया अगर वो नहीं सिखाते हैं तो आप सीखो, काम आपको करना है, ज़िंदगी भर कॉलेज वालों को काम नहीं करना है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं आपको स्टार्टिंग सैलरी बता देता हूँ। स्टार्टिंग सैलरी होगी आपकी पंद्रह हज़ार, ठीक है। वो बढ़ते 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 आपकी बीस, पच्चीस, तीस तक आपकी वो पहुंच जाएगी आने वाले एक दो साल के अंदर, अगर आप काम अच्छा करते हो तो। एक और चीज़ मैं आपको सीक्रेटली बताता हूँ, एम्स का एक नॉर्सेट एग्ज़ाम होता है नर्सिंग ऑफिसर का, अगर आपने वो क्लियर कर लिया तो भाई साहब पिछहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी आपकी अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। वो जो आपको एंट्रेंस देना होगा उसके अंदर सारा बीएससी नर्सिंग का कोर्स आएगा, सारा सिलेबस उसका रहेगा। अगर आपने एक बार वो क्लियर कर लिया, AIIMS Delhi, एम्स ऋषिकेश वगैरह है ना, सारे ही जितने भी एम्स हैं जिसमें भी आपको चाहो उसमें जॉब लग सकती है। पिछहत्तर से हज़ार से स्टार्टिंग होती है और बढ़ते बढ़ते एक डेढ़ लाख तक ये पहुंच सकती है। तो आप देखो कितना ज़्यादा स्कोप है बीएससी नर्सिंग के अंदर। ANM जीएनएम वालों के लिए छोटे छोटे पद निकलते रहते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर नर्सिंग के। आप देखो सरकारी रिजल्ट की जो वेबसाइट है उसको खोल के देखोगे तो ऐसे छोटे छोटे पद आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। उनकी भी सैलरी पैंतीस से लेकर चालीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग होती है, तो उनके लिए भी बहुत अच्छी बात है। और बीएससी नर्सिंग के लिए देखो आप अगर कर रहे हो तो उसको अच्छे से सीखो। आप ये मत सोचो कि कॉलेज वाले तो कुछ सिखाई नहीं रहे इसलिए हम कुछ सीख नहीं रहे, है ना। ये चीज़ बिल्कुल भी ध्यान में मत रखना। काम आपको करना है, काम आपको सीखना है, पेशेंट को ट्रीट आपको करना है, पेशेंट की केयर आप करोगे, सारी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। दूसरों के भरोसे के ऊपर मत रहो कि हाँ मैं तो कुछ सिखाया ना, मैं तो कुछ पता नहीं है इसलिए हम कुछ करेंगे नहीं। ऐसा थोड़ी होता है। ऐसा नर्सिंग ऑफिसर बहुत ही बेकार बनता है। तो आप एक अच्छा नर्सिंग ऑफिसर बनो और सारी चीज़ें सीखो। सैलरी के मैंने आपको बता दिया है, आराम से आपको बहुत सही गुजारा हो जाएगा। और बाकी कोई सवाल पूछना हो तो कमेंट कर देना।